नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। यहाँ पे देखिएगा, आपकी जो मस्तिष्क की रेखा है और आपकी जो जीवन की लकीर है, इनके बीच में थोड़ा सा गैप दिखाई दे रहा है, प्रॉपर मिली हुई नहीं दिख रही है जैसे आम हथेलियों में रहती है। तो सबसे पहले तो ये है कि आपका जो व्यक्तित्व है, ठीक है ना, एक जिसको कहते हैं ना कि मन के मालिक है, स्वतंत्र विचारधारा का व्यक्तित्व है, अपने मन के मालिक है, अपने मन के करने वाले हैं। किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। किसी के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा नहीं लगता है, स्वयं के निर्णयों पे चलने वाला व्यक्तित्व है और ये शानदार जीवन आपका दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, लेकिन एक चीज और है कि आपके अंदर मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी है। पुराने ढर्रे पे चलना, घिसी पिटी चीज़ों के साथ आगे बढ़ना, ठीक है ना, आपको ठीक नहीं लगता है। नई चीज़ों के साथ, नई सोच के साथ आगे बढ़ना, ठीक है ना, नई टे-, टेक्नोलॉजी के साथ कदम से कदम मिलाना आपको अच्छा लगता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना आपको बहुत अच्छा आता है। और ये जातक जो भी होते हैं बचपन से रिस्पॉन्सी, रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना अच्छा जानते हैं, तो ये गुण आपके अंदर है। एक कमी जरूर आपके जीवन में है, जहां ये इतने गुणों को जन्म दे रही है, एक कमी दे रही है। इस पे मंगल का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। तो एक तो जीवन में उतावलापन ज़्यादा रहता है, दूसरा ओवर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा रहता है। कई बार ये लोग ऐसा फैसला कर लेते हैं कि जो जल्दबाजी में होता है, उतावलेपन में होता है, ओवर कॉन्फिडेंस में होता है, और जिसके कारण बाद में इनको अच्छा खासा पछताना पड़ता है। तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, एक तो ओवर कॉन्फिडेंस में कभी भी निर्णय मत लीजिएगा।
चाहे रिश्तों के मामले में हो, चाहे करियर के मामले में हो, चाहे धन के मामले में हो, चाहे समाज के अन्य चीज़ों के मामले में हो, ठीक है ना। उतावलेपन में, जल्दबाजी में, भावनाओं में और ओवर कॉन्फिडेंस में बड़े निर्णय मत लीजिएगा, ये आपको जबरदस्त झटका दे सकते हैं और उसके लिए कई बार आप कुंठित होना पड़ सकता है, पछताना पड़ सकता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात देखिएगा, आपकी हथेली में यहां से एक लकीर आ रही है और सूर्य के पर्वत को टच कर रही है और यहां पे एक चिन्ह बन रहा है जिसको हम मछली का ही चिन्ह मानेंगे और इस पे बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है। इस लकीर को सबसे अच्छा इसलिए माना जाता है कि ये बृहस्पति से निकलती है, सूर्य पर पहुंचती है। ऐसी जिन भी लोगों की हथेलियों में है, अगर वो प्रौढ़ है और अपने करियर को तलाश रहे हैं, तो अगर ऐसा व्यक्ति शिक्षा का क्षेत्र में जाता है तो शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा नाम ऐसे लोग कमाते हैं। ऐसे लोग काउंसलिंग का जो काम है उसको भी सफलतापूर्वक कर सकते हैं। अब उसके बाद कौन से काम आते हैं? चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, इनमें भी निश्चित ही कामयाबी ऐसे लोगों को मिलती है। ये इस रेखा का करियर के रूप में फलादेश है। दूसरी बात, यकीनन ऐसे लोगों का उठना बैठना बड़े लोगों के साथ या समाज में जो बहुत प्रतिष्ठित होते हैं ऐसे लोगों का साथ हो जाता है। यानी कि समाज के बहुत बड़े प्रतिष्ठित लोगों के साथ इन लोगों का जुड़ाव हो जाता है, ये लकीर बता रही है। दूसरी बात, ये कहीं ना कहीं आपके जीवन में रहेगा। अब यहाँ पे एक मछली का चिन्ह बन रहा है, इस पे शनि का और बृहस्पति दोनों का प्रभाव पड़ रहा है। शनि क्या है? रहस्य है। तो रहस्यमयी जो विद्याएं हैं उनकी तरफ आकर्षण बढ़ाता है और बृहस्पति की वजह से उसकी नॉलेज भी होती है व्यक्ति को। धीरे धीरे व्यक्ति अगर चाहे तो बहुत अच्छी नॉलेज अर्जन कर सकता है। रहस्यमयी विद्याओं में कौन कौन है? ये हस्तरेखा विज्ञान है ना जो, ये भी एक रहस्यमयी विद्या है। आपका कुंडली है, ठीक है ना, आपका योग, योग विज्ञान है, नाद विज्ञान जिसको कहते हैं, आपका जो है तंत्र विज्ञान है, आपका कुंडली विज्ञान है, अंक ज्योतिष है, ये सारी चीजें और भी बहुत सारी चीजें ये रहस्यमयी विद्याएं होती हैं। अगर ऐसा व्यक्ति उस तरफ आकर्षित हो जाए और उसको करने बैठ जाए, उसकी नॉलेज अर्जन करने बैठ जाए, तो ऐसे व्यक्तियों को अच्छी खासी नॉलेज होती है। और ये व्यक्ति एनालिटिकल किस्म के होते हैं, रिसर्चर होते हैं अच्छे खासे, और ऐसी रिसर्च करते हैं कि जीवन में प्रतिष्ठा तो कमाते ही कमाते हैं। बड़े बड़े लोगों के साथ उठना बैठना होते हैं, समाज का जो बहुत प्रतिष्ठित तबका होता है, ऐसे लोगों के साथ, उस तबके के साथ इनका जुड़ाव हो जाता है। और जहाँ प्रतिष्ठा कमाते हैं वहाँ धन भी बहुत अच्छे कमाते हैं। किससे? इसी रहस्यमयी विद्याओं से। ऐसी भी स्थितियाँ आती हैं, लेकिन अगर व्यक्ति उससे हटके कुछ करता है तो चाहे अपना काम हो, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, काउंसलिंग का काम हो, इंजीनियरिंग का काम हो, चिकित्सा का काम हो, मैनेजमेंट का काम हो, वाणिज्य का काम हो, कानून का काम हो, ऐसे लोग बड़ी जो है सफलता पाते हैं ऐसी चीज़ों में। तो ये सबसे लक्की जो है रेखा मानी जाती है हथेली की, और सबसे अच्छा इसे माना जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये स्थिति आ रही है और एक रेखा ऐसी आके और इसमें दो त्रिभुज ऊपर की ओर बना रहे हैं, एक त्रिभुज अभी इस तरह से जो है यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मानी कहीं ना कहीं जो है आपके जीवन में धन की स्थिति बड़े रूप में आने वाली है बहुत जल्द ही, और अपने क्षेत्रों में कहीं ना कहीं जो है आप पुरस्कार से संबंधित काम करने वाले हैं, आपको कहीं ना कहीं बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। अब यहाँ पे से ये कि ये बढ़ रही है, सब चीज अच्छी होंगी, लेकिन देखिएगा ये बहुत बड़ी चीज को बता रही है, बदनामी हो सकती है, ठीक है ना। इस चीज पे ध्यान, यश जो है, मान प्रतिष्ठा जो है वो कहीं ना कहीं खराब हो सकती है और उसके कारण कार्यों पर प्रभाव पड़ सकता है, आपकी प्रतिष्ठा पे प्रभाव पड़ सकता है, आपके धन पर प्रभाव पड़ सकता है, परिवार पे प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि ये इसकी तरफ झुक रहा है तो पारिवारिक समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। शुक्र जो है बलिष्ठ है और शुक्र में यहाँ पे ये देखिएगा, ये जाल के साथ साथ क्या बन रहे हैं, चतुष्कोण बन रहे हैं, और इससे एक रेखा निकल के चंद्रमा पे आ रही है। मानी कोई ऐसा रिश्ता जो समाज में जो है मान्य ना हो और उसके साथ प्रीत बहुत ज़्यादा हो गई हो, तो चंद्रमा क्या है? मन, और शुक्र क्या है? आमोद प्रमोद, ठीक है ना। तो किसी के साथ बहुत ज़्यादा जो है विपरीत लिंग के साथ बहुत ज़्यादा जो है प्रीत हो गई हो और वो समाज में जो है वो रिश्ता नामंजूर हो, ठीक है ना, उसे माना नहीं जाता हो और मन से इसका जुड़ाव हो गया हो, तो मन क्या है, हंड्रेड परसेंट वहीं जाता है। उसके कारण कहीं ना कहीं जो है ये बदनामी कर सकता है। अगर कोई ऐसा रिश्ता है उसको भूल जाइएगा, कोशिश करिएगा उससे अलग रहने की स्थिति में आ जाइएगा। बहुत अच्छा समय है और इस रिश्ते से आप उभरेंगे भी और आपकी मान प्रतिष्ठा भी बहुत अच्छी रहेगी। नहीं तो ये ऐसा उलझन पैदा करेगा कि ये चीज़ें तो हट जाएंगी, इसको तो ख़त्म करेगा ही, साथ में कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि लगातार उलझे हुए हैं। यश तो मिलता है लेकिन साथ-साथ में बदनामी भी आ जाती है। ऐसी स्थिति आएगी कि आपका तनाव जैसे ख़त्म नहीं हो रही है, आपकी उलझनें जैसे ख़त्म नहीं हो रही है, आपकी परेशानियां जैसे ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, ऐसी स्थितियां ये पैदा कर सकता है। तो अगर कोई ऐसे रिश्ते हैं जीवन में तो उन रिश्तों से अलग हो जाइएगा, बिल्कुल जो है ये सोचेगा रिश्ता है ही नहीं। और इसके लिए क्या करना है, शुक्र का मैं एक उपाय आपको दे रहा हूं, उस उपाय को विधिवत तरीके से करेगा, निश्चित ही आपको बहुत बड़ा फायदा होगा। ठीक, अब आपने लिखा है, आपका पहला बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। आपने लिखा है कि हाल ही में मैंने एक साझेदारी व्यवसाय में भारी मात्रा में निवेश किया है, क्या यह फलदायी होगा? अब देखिएगा, जैसे आपका शुक्र है, आपका अंगूठा है, इस हिसाब से तो पार्टनरशिप है ही नहीं, ठीक है ना। पार्टनरशिप में तो व्यवसाय में नुकसान दिखा रहा है, लेकिन अब नुकसान ना हो जाए, निवेश तो कर लिया, उसका अच्छा खासा फायदा हो जाए, तो दो चीजें हैं इसमें। एक तो देखिएगा आपकी हथेली में राहु बहुत अच्छी स्थिति में है और व्यापार की रेखा अच्छी स्थिति में दिखाई दे रही है, तो नुकसान होने की संभावना तो नहीं रहेगी, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस से बचें, उतावलेपन से बचें और क्या करें, ध्यान से रहें। तो आपका राहु ऐसी स्थिति प्राप्त कर रहा है कि बड़ा लाभ आपको दिलवाएगा, कोई संशय नहीं है। आप चिंताओं को छोड़ दें, लेकिन तीन चीजों से बचें, उतावलेपन से, ओवर कॉन्फिडेंस से, जल्दबाजी से और भावनाओं में बड़े निर्णय लेने से।
अब आपने दूसरा सवाल ठीक वही पूछा जो मैंने पहले बताया है। मैं अपने एक करीबी विवाहित रिश्तेदार के साथ पिछले दस वर्षों से रिश्ते में हूँ, लेकिन पिछले छः महीनों से हम नहीं मिल सके क्योंकि उसके पति ने उसे मुझसे बात करने के लिए प्रतिबंधित कर दिया है। ठीक है ना? तो मैंने इसका जवाब ऑलरेडी आपको दे दिया है। तीसरा, आपके तीन बच्चे हैं, दो बेटियाँ हैं, एक बेटा है और आप कह रहे हैं कि इस पहलू पर भविष्यवाणी करें। यकीनन आपकी जो ये रेखा है, ये स्पष्ट तरीके से बता रही है कि धीरे धीरे ऐसी स्थिति आ रही है कि परिवार के प्रति समर्पण की आपकी भावना बढ़ेगी। और आपका शुक्र का पर्वत ये बता रहा है कि धीरे धीरे आगे चलकर ऐसी स्थिति आ रही है कि आपको परिवार का सपोर्ट, बच्चों का सपोर्ट निश्चित रूप से मिलेगा और उनकी तरफ़ से खुशियाँ निश्चित रूप से मिलने वाली है, कोई चिंता करने की बात नहीं है। लेकिन थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस से बचना है आपको, परिवार के प्रति जिम्मेदारियों को बेहतरीन तरीके से समझना है और उतावलापन नहीं दिखाना है, थोड़ा गांधीर्य अपने जीवन में लाना है। जैसे बाकी चीज़ें आपकी हैं, चाहे करियर है, धन है, समाज है, उसमें बहुत अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन परिवार के प्रति भी यही दिखाना है। आपका शुक्र बहुत अच्छा है इस मामले में और ये शुक्र आपको बच्चों का सहयोग देगा, कुटुंब का सहयोग देगा और दाम्पत्य जीवन का सहयोग देगा। चौथा आप लिखते हैं, मेरी पत्नी मेरे माता-पिता के साथ तालमेल नहीं बिठा सकती है, कृपया इस मुद्दे पर टिप्पणी करें। अब ये उनकी हथेली से पता चलेगा कि क्या उनको करना है या वास्तव में बिठा भी पाएँगे कि नहीं बिठा पाएँगे। आपकी हथेली से ये चीज़ें नहीं पता चलती है। केवल आपका बृहस्पति ये जरूर बता रहा है कि परिवार को लेके हल्की फुल्की परेशानियाँ अभी जो है डेढ़ से दो वर्षों तक, कम से कम छप्पनवें वर्ष तक रहेंगी, छह वर्षों तक, और इसमें कोई भी जो किंतु परंतु नहीं है। आंशिक चिंताएँ दिखाई दे रही है, ठीक है ना, और ये चीज़ें रहेंगी, इसको आप सुधार नहीं सकते हैं, ये स्पष्ट है। मेरी तेईस साल पहले एक दुर्घटना हुई थी जिसके कारण मुझे पीठ के निचले हिस्से में दर्द रहता है। अब यहाँ पे तो ये अंगूठा ये बता रहा है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, जो पीठ के नीचे का इसले का दर्द है वो थोड़ा सा बढ़ सकता है।
कमर की जो प्रॉब्लम की संभावना है, ठीक है ना, और घुटने का दर्द है, इसमें वृद्धि हो सकती है शुक्र के कारण। तो इसको ठीक करने के लिए आपको एक प्रकार का योगा करना है, डॉक्टरी सलाह जरूर रखनी है, योगा साथ में करना है, वो मानसिक भक्ति है, इससे ये चीज़ें में प्रभाव पड़ेगा और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ये चीज़ें घटेंगी, इसमें राहत मिलेगी। तो ये स्थिति आपकी हथेली में दिखाई दे रही है। ये तो आपके सवाल थे। अब चलते हैं आपकी कुछ अन्य लकीरों पे, ठीक है ना। यहाँ पे ये उंगली देखें तो ये पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। यकीन मानिएगा, धार्मिक भावनाएं आपके जीवन में बहुत अच्छी रहने वाली है। ईश्वर में विश्वास भी बहुत अच्छा रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की पूरी भावना दिखाई दे रही है। और आपके व्यक्तित्व में दया और करुणा का भाव जरूर रहेगा, जो इंसानियत का एक गुण है। कभी भी आपके व्यक्तित्व को जो निष्ठुरता है, जो खड़ूसपन है, ये नहीं छू पाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें बहुत सुंदर हैं। आपकी मध्यमा उंगली अगर देखें तो एक सही अनुपात में खड़ी है, यकीन मानिएगा। कहीं ना कहीं जो है आपकी जो मानसिक क्षमता है उसमें और भी विकास हो रहा है, तो ये अच्छे संकेत हैं आपके लिए। साथ साथ में ये उंगली भी इस से मुड़ रही है, इसका ध्यान दे रही है, इसमें वृद्धि कर रही है। तो आध्यात्मिक जो पावर है वो आपके अंदर जनरेट हो रहे हैं। मैंने कहा ना, आपकी हथेली बहुत भाग्यशाली है। जिस रास्ते पे आपने जाना है उस रास्ते की ओर अगर अभी से बढ़ना शुरू करें आप, तो आपके अंदर जहां मानसिक क्षमता जबरदस्त है, वहीं आध्यात्मिक पावर बहुत बड़ी रूप में जनरेट हो रही है। और इसके कारण स्वाभिमान की भावना बहुत अच्छी रहेगी। विवेक आपके अंदर शानदार रहने वाला है और औरों की मदद करने की भावना जो है वो जबरदस्त रहने वाली है। बुद्धिमान होंगे और इन सब के कारण भाग्य बहुत अच्छा साथ देने वाला है आगे। खासकर आपका बुढ़ापे का समय शानदार गुजरने वाला है। सत्तावनवें वर्ष से जो जीवन है ना, वो आश्चर्यजनक रूप से पूरी तरह से परिवर्तित हो रहा है। और आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो शानदार सुख है वो अचानक आपके जीवन में पूरी तरह से उतर रहा है। तो इससे बड़ी चीज नहीं हो सकती है, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है।
दूसरी बात, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। आपके अंदर ने सूर्य के नैसर्गिक गुणों के कारण यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की बहुत ज़्यादा इच्छाएँ प्रबल रूप में पूरे जीवन में रहेंगी, चाहे आप कितने भी ऊपरी स्थिति में चले जाएँ फिर भी रहेंगी। अब यहाँ पे बृहस्पति और सूर्य की उंगली बराबर है, मिडिल फिंगर से दोनों छोटी हैं। धन और यश की भूख बनी हुई है। पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी है और आपके जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है जो आपकी उंगलियाँ कह रही है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है, इस तरफ देखिएगा। धन कमाने की जो ललक है जबरदस्त जीवन में दिख रही है, लेकिन ये इसके पहले पौरवे तक नहीं पहुँच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में भी काफ़ी कमी ये दे रही है। तो इस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ तक आपको नाखून बढ़ाना है, तो ये चीज़ें बेहतरीन स्थिति में आ जाएँगी। यहाँ पे ये चीज़ें स्पष्ट बता रही हैं। अब आप एक नज़र डालें तो सभी उंगलियों का झुकाव हल्के रूप में बृहस्पति की तरफ है। ऐसे में आपके विचारों में स्वतंत्रता रहेगी, ये स्पष्ट कह रहा है। अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा रहेगी, लीडरशिप की क्वालिटी जनरेट कर रहा है आपका बृहस्पति। तो ये चीज़ें आपके जीवन में हमेशा रहेंगी, चाहे कुछ भी कर लें, ये रहेंगी। अब यहाँ पे देखिएगा, अंगूठा आपका दो चीज़ें बता रहा है। एक तो छप्पनवें वर्ष तक आपको थोड़ा संभल कर चलना है। देखिएगा, अगर आप जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर, उतावलेपन में, ओवर कॉन्फिडेंस में बड़े निर्णय लेते हैं, तो जहाँ ये संघर्ष देगा वहीं धन हानि की संभावना ज़्यादा बढ़ाएगा। व्यवसाय बड़ा सोच समझकर आपको इस दौरान अपना करना है, विशेष ध्यान देना है। पार्टनरशिप में विशेष ध्यान आपको दे, दे के चलना है। अगर आप जो है बहुत ज़्यादा लापरवाही करते हैं और जो चीज़ें मैंने बताई उस और ज़्यादा जाते हैं तो व्यवसाय में हानि बड़ी हो सकती है, इस बात का ध्यान रखें। घबराना नहीं है, अपने को सचेत रखना है, ठीक है ना। और अच्छा खासा मेहनत आपको करना होगा अगर अच्छा पैसा चाहिए तो, ठीक है ना। और देखिएगा, छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय आपके जीवन में आ रहा है। ये अंगूठा आपके जीवन में स्पष्ट चीज़ों को बता रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये इस प्रकार से दिखाई दे रही है।
ठीक, लॉटरी है, सट्टा है, या समाज में जो जिन कामों से एकदम ज़्यादा पैसा हो लेकिन समाज में ठीक नहीं माने जाते हैं, ऐसे कार्यों में हाथ न डालें, ठीक है ना। आपकी हथेली में ये कार्य ठीक नहीं है। हाँ, महत्वाकांक्षाएं बहुत अच्छी रहेंगी, बहुत आगे बढ़ने की सोच रहेगी, ठीक है ना। इच्छा भी टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए एन के एन प्रकार जो भी हो जाए करेंगे, ये स्थिति दिखाई दे रही है। मस्तिष्क रेखा बहुत अच्छी है, ठीक है ना। इसका परिणाम सामने आएंगे, मानी बौद्धिक स्तर शानदार रहेगा। जीवन की रेखा भी पीछे की ओर शानदार मुड़ रही है, इसका मतलब है परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। करियर और धन की रेखा भी बहुत अच्छी है। करियर और धन के मामले में भी बहुत ज़्यादा विचलता नहीं रहेगी, स्थायित्व की प्राप्ति होगी। और यहाँ पे आयु को बढ़ाने वाली रेखा है, ठीक है ना। ये रेखा बता रही है कि सफलता निश्चित ही जीवन में मिलने वाली है। व्यवसाय में बड़ी तरक्की दिखा रही है और बोलने के ढंग के कारण जीवन में धन अच्छा कमाएंगे, लेकिन पेट का जरूर ध्यान रखिएगा। यहाँ पे चतुष्कोण है, ये जबरदस्त लाभ जीवन में दिलाएगा, ये दिखाई दे रहा है। तीन रेखाएं, ठीक है ना। अच्छी नॉलेज और अच्छा धन जीवन में अर्जन करेंगे, ये स्पष्ट दिख रही है। लोगों का सहयोग तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन लापरवाही के गुणों से बचना होगा, ठीक है ना। धीरे धीरे एक रेखा यहाँ से उत्पन्न हो रही है, इसका लाभ जबरदस्त मिलेगा। वर्टिकल रेखाएं स्पष्ट हैं। कार्य के प्रति जुझारूपन बढ़ेगा। जिस कार्य को एक बार हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं। और जैसे जैसे उम्र और अनुभव बढ़ेगा, वैसे वैसे कार्यों में विस्तार बनेगा, इसका अच्छा परिणाम सामने आएगा। अभी किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएं भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा जो है प्रयास करने के बाद भी उसमें सफलता नहीं पा रहे हैं, ठीक है ना। उस चीज़ में जिस चीज़ के बाद बहुत ज़्यादा सोचा जा रहा है, ठीक है ना। लाख प्रयास कर रहे हैं, सारे साधन हैं, लेकिन सुख की अनुभूति नहीं मिल पा रही है, ठीक है ना। तो इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं आपको दे रहा हूं, उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे। साथ में मैं शुक्र का उपाय दे रहा हूं, इससे आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। निम्न मंगल धीरे धीरे बलवत हो रहा है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा हावी हो सकता है और ये जीवन में नुकसान दे सकता है, ठीक है ना, आपके कार्यों को। तो इसको कंट्रोल में रखने के लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें मंगल का उपाय दूंगा, जरूर करेगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा।
अगर ये मछली का चिन्ह परिपूर्ण बनता है और बृहस्पति का पर्वत सुंदर और अच्छी स्थिति में आता है तो दिन दूनी रात चौगुनी व्यापार में उन्नति होगी, ये स्पष्ट दिख रहा है। यहाँ पे अगर शनि देखें, सुबह उठने में थोड़ा आलस्य ज़्यादा आ सकता है, लेकिन गांधीर्य व्यक्तित्व तो उत्पन्न होगा। हाँ, कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ घर कर सकती हैं या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें आ सकती हैं जो थोड़ा सा तनाव दे दे, तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। सूर्य की मैंने पहले बता दिया, बहुत अच्छा है। दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, सूर्य आपका शानदार है। लकीरों इसका प्रभाव न पड़े तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, इसको जरूर करेंगे तो बहुत बड़ा लाभ होगा। आपका बुद्ध भी बहुत शानदार है, जहां वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, वहीं जो है शारीरिक सुंदरता भी बहुत सुंदर रहेगी और लग्जरी सुख का जीवन व्यतीत करेंगे। चंद्रमा बहुत खूबसूरत है, एक सुंदर दिखाई दे रहा है। मानसिक रूप से आगे चलकर बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में रहने वाले हैं। कॉन्फिडेंस लेवल एकाएक बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर में इस वजह से किसी प्रकार की थोड़ी मोड़ी समस्याएँ हो भी जाए तो भी मन आपका मन मजबूत रहेगा। चंद्रमा जितना शानदार रहेगा जीवन में, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा। शरीर का हार्मोनल सिस्टम आगे चलकर बढ़िया होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपके अंदर क्रिएटिविटी आ रही है, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे। अगर माँ होंगी तो माँ का सुख भी मिलेगा। चंद्रमा हथेली में बेहतरीन है, मजबूत स्थिति में है। सकारात्मक सोच हावी होती हुई दिखाई दे रही है, छल कपट से दूर रहेंगे और जीवन में महिलाओं का सहयोग भी शानदार रूप में मिलेगा, आपका चंद्रमा बता रहा है। देखिएगा, मैंने चाहे आपके सवाल हों, चाहे आपकी हथेली की रेखाएँ हों, उंगलियाँ हों, ग्रह हों, सभी का विश्लेषण अपनी तरफ से जो है पूरा देखकर कर लिया है बारीकी से। और जो इसमें उपाय निकले हैं वो उपाय चाहे दिव्य सूर्य क्रिया हो, चाहे दिव्य योग ध्यान क्रिया हो, चाहे शुक्र का उपाय हो, ये सभी चीज़ें मैं लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूँ। विधिवत तरीके से करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।